नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में माओवादी बंद को लेकर सभी जिले हाई अलर्ट पर। भाकपा माओवादियों के 5 अप्रैल की बंद को लेकर राज्य के सभी जिलों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। भाकपा माओवादियों ने सीसी मेंबर अरुण कुमार भट्टाचार्य के असम पुलिस के द्वारा गिरफ्तारी के विरोध में बुलाया है। माओवादियों की मांग है कि अरुण को राजनीतिक कैदी का दर्जा दिया जाए। माओवादियों के प्रवक्ता के द्वारा बंद के ऐलान के बाद राज्य पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला के एसपी को अलर्ट रहने का निर्देश दिया है। साथ ही सुरक्षा बलों के प्रतिष्ठान, नक्सली इलाके में पड़ने वाले केंद्रीय प्रतिष्ठान, रेलवे की सुरक्षा के लिए विशेष एहतियाती कदम उठाने के निर्देश पुलिस मुख्यालय ने जारी किए हैं। Jharkhand में लू का प्रकोप जारी। गढ़वा व पलामू समेत Jharkhand के उत्तर पश्चिमी भाग में रविवार को भी लू का प्रकोप जारी रहा। लोग दिन भर लू से झुलसते रहे। इन इलाकों में देर रात तक गर्म हवाएं चलती रही। इसमें अभी अगले दो से तीन दिनों तक राहत के आसार नहीं है। इतना ही नहीं, पलामू समेत कई जिलों में अधिकतम तापमान सामान्य से करीब पाँच डिग्री तक ज़्यादा रहा। मौसम विभाग के अनुसार पलामू प्रमंडल के मेदिनीनगर और गढ़वा के अलावा जमशेदपुर और चाईबासा में भी दिन में गर्म पछुआ हवा के बहाव से कुछ लू का प्रकोप जारी रहा। बारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand उप विजेता। बारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand की टीम हॉकी हरियाणा से पराजित होकर उप विजेता बनी। बता दें, आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में 25 मार्च से 3 अप्रैल 2022 तक आयोजित बारहवीं हॉकी राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 में हॉकी Jharkhand की टीम का फाइनल मुकाबला हॉकी हरियाणा से हुआ। खेल के दौरान हरियाणा ने Jharkhand को तीन जीरो गोल से पराजित किया। Jharkhand टीम को रजत पदक से ही संतोष करना पड़ा। बोकारो के कसमार में खतियानी महाजुटान में उमड़े लोग। बोकारो जिला अंतर्गत कसमार प्रखंड के पूर्णी बगियारी स्थित मंगलचंडी मंदिर परिसर में रविवार को झारखंडी भाषा संघर्ष समिति द्वारा खतियानी महाजुटान कार्यक्रम का आयोजन हुआ। कार्यक्रम में कसमार, पेटरवार और जरीडीह प्रखंड समेत आसपास के क्षेत्रों से काफी संख्या में खतियानी जुटे। इस दौरान 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति, नियोजन नीति और विस्थापन नीति लागू करने की मांग पर जोर दिया गया। प्रकृति पूजा के बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते, मंत्री रामेश्वर उरांव। लोहरदगा शहरी क्षेत्र के सोबरन टोली, कार्तिक नगर, जुरिया धर्मकुड़िया सरना स्थल में रविवार को प्रकृति पर सरहुल के अवसर पर सरहुल पूर्व संध्या कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में लोहरदगा विधायक सह Jharkhand सरकार के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव एवं विशिष्ट अतिथि के रूप में सरना धर्म गुरु बंधन तिग्गा उपस्थित हुए। कार्यक्रम की शुरुआत मुख्य अतिथि डॉक्टर रामेश्वर उरांव एवं धर्म गुरु बंधन तिग्गा द्वारा स्वर्गीय कार्तिक उरांव की प्रतिमा में माल्यार्पण कर किया गया।
बता दें, कार्यक्रम में आदिवासी संस्कृति एवं सरहुल पर्व की झलक देखने को मिली। ढोल मांदर की थाप में सभी झूम उठे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि हम सभी आदिवासी प्रकृति पूजक हैं। प्रकृति पूजा के बिना हम अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। नीट परीक्षा कल से शुरू हो सकता है रजिस्ट्रेशन। राष्ट्रीय स्तर की स्नातक मेडिकल प्रवेश परीक्षा के लिए पंजीकरण जल्द ही होने की उम्मीद है। ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार नीट 2022 की तारीख आवेदन पत्र 3 से 5 अप्रैल के बीच जारी किया जाएगा और परीक्षा जुलाई में होगी। हालाँकि राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी ने आधिकारिक तौर पर इन रिपोर्टों की पुष्टि नहीं की है। एनटीए ने हाल ही में आधिकारिक वेबसाइट नीट यूजी 2022 के बारे में जल्द ही नोटिफिकेशन जारी करने की घोषणा की है। डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन पर एटीवीएम से अनारक्षित टिकटों की बिक्री शुरू। डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन से प्रतिदिन यात्रा करने वाले तीन से चार हजार यात्रियों को अब अनारक्षित टिकट खरीदने के लिए लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ेगा। रेलवे ने ऐसे यात्रियों की सुविधा के लिए तीन ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन स्थापित कर दिए हैं। अब यात्री यहां से प्लेटफॉर्म टिकट सहित अपने गंतव्य स्थान के टिकट बिल्कुल आसानी से खरीद सकता है। बता दें, रविवार को सीटीआई विकास कुमार ने अपने सहयोगियों के साथ टिकट वेंडिंग मशीन का उद्घाटन किया। सरहुल शोभा यात्रा के दौरान तैनात रहेंगे 2000 पुलिस, ड्रोन से निगरानी। Ranchi में सरहुल पर निकलने वाली शोभा यात्रा की सुरक्षा को लेकर पुलिस ने तैयारी पूरी कर ली है। सरहुल के मौके पर सोमवार को Ranchi के विभिन्न इलाकों से जुलूस निकाला जाएगा। इसके मद्देनजर जिले भर में 2000 अतिरिक्त पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई है, जबकि मेन रोड सीरम टोली स्थित मुख्य आयोजन स्थल के आसपास ड्रोन कैमरे से निगरानी की जाएगी। Ranchi के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने कहा है कि सभी थानों को विशेष सतर्कता का निर्देश दिया गया है। सभी थानों की पुलिस अलर्ट है। थानों में क्यूआरटी की भी तैनाती की गई है, जो आपात स्थिति में हरकत में आएँगे। पोषण सखियों ने लगाई न्याय की गुहार। Jharkhand राज्य के हजारों पोषण सखियों को राज्य सरकार की ओर से चयन मुक्त किए जाने से पोषण सखियों में आक्रोश है। रविवार को धनसार स्थित सांसद पीएन सिंह के आवास पर पोषण सखियों का आक्रोश देखने को मिला। सैकड़ों की संख्या में पोषण सखियों ने सांसद से मिलकर अपनी व्यथा सुनाई, न्याय की गुहार लगाई। राज्य सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर मानदेय का भुगतान काम पर पुनः वापस कर अस्थायी करने की मांग की। Jharkhand राज्य एकीकृत पोषण सखी संघ के बैनर तले धनबाद की सैकड़ों पोषण सखी यहां पहुँची थी। Jharkhand में कोरोना के तीन नए केस मिले हैं, जबकि तीन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पैंसठ है। भारत में एक हज़ार छियानवे नए केस मिले हैं, जबकि चौदह सौ सैंतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अस्सी है।
लोहरदगा में सड़क दुर्घटना में दो बच्चे की मौत पर सड़क जाम। लोहरदगा जिला के सेन्हा भंड गांव में सड़क दुर्घटना में दो बच्चों की मौत पर ग्रामीण आक्रोशित हो गए। मुआवजे की मांग को लेकर मृतक के परिजन और ग्रामीण लोहरदगा गुमला एनएच एक सौ तैंतालीस ए मुख्य मार्ग को घंटों जाम कर दिया। जाम की सूचना मिलते ही स्थानीय प्रशासन और जनप्रतिनिधि मौके पर पहुंचे। प्रशासन की ओर से आश्वासन के बाद जाम को हटाया गया। धान क्रय घोटाला पांच अधिकारियों के बाद एफसीआई डाल्टनगंज के डीएम सस्पेंड। Jharkhand के पलामू जिले में धान क्रय में गड़बड़ी के मामले में डाल्टनगंज एफसीआई के डीएम ऋषिपाल सिंह को निलंबित कर दिया गया है। एफसीआई के पूर्वी जोन कोलकाता के कार्यकारी निदेशक अजीत कुमार सिन्हा ने कार्रवाई की है। डीएम श्री सिन्हा को निलंबित अवधि के दौरान उनका मुख्यालय क्षेत्रीय कार्यालय कोलकाता होगा। आदेश में कहा गया है कि श्री सिन्हा ने सरायकेला बीएसडब्ल्यूसी में केएमएस 2020-21 के लिए अग्रिम चावल की भौतिक डिलीवरी में झूठी रिपोर्ट मुख्यालय को सौंपी। आपको बता दें कि पलामू में धान क्रय घोटाले में अब तक एफसीआई के पांच अधिकारियों को चिन्हित कर निलंबित भी किया गया है। पीपीपी मोड पर संचालित होंगे आठ नए पॉलिटेक्निक। राज्य में बनकर तैयार आठ नए पॉलिटेक्निक कॉलेज पीपीपी मोड पर संचालित होंगे। राज्य सरकार ने इसके संचालन की जिम्मेदारी प्रज्ञा फाउंडेशन को देने का निर्णय लिया है। इसमें राजकीय पॉलिटेक्निक गोड्डा, जामताड़ा, बगोदर, गिरिडीह, हजारीबाग, लोहरदगा, चतरा, पलामू तथा खूंटी शामिल हैं। यह फाउंडेशन वर्तमान में राज्य सरकार के कल्याण विभाग द्वारा संचालित नर्सिंग तथा वोकेशनल कॉलेज का भी संचालन कर रहा है। रामनवमी पर दी गई छूट तर्कसंगत नहीं, जयंत सिन्हा। हजारीबाग सांसद जयंत सिन्हा ने कहा है कि रामनवमी जैसे त्यौहार को लेकर मुख्यमंत्री ने जो छूट दी है वह कहीं से तर्कसंगत नहीं है। रामनवमी का त्यौहार हर भारतीय के लिए आस्था से जुड़ा है। ऐसे में मुख्यमंत्री ने यह आदेश दिया है कि शाम को जुलूस नहीं निकालना है, गाना नहीं बजाना है, जुलूस में एक हजार ही लोग जुटेंगे। उन्होंने कहा कि यह हिंदुओं की आस्था पर चोट है। इस बात को लेकर वे सीएम को पत्र भी लिखे हैं और हजारीबाग रामगढ़ में निकाले जाने वाले जुलूस का हवाला देकर कहा कि यहाँ की जुलूस देश भर में विख्यात है। ईसाई धर्म छोड़कर ग्यारह जनजाति परिवारों को उन्नीस लोगों ने सरना धर्म अपनाया। गुमला जिले के भरनो प्रखंड के अम्बवा गांव में एक वर्ष पूर्व सरना धर्म छोड़कर ईसाई धर्म अपनाने वाले ग्यारह जनजाति परिवार के उन्नीस सदस्यों ने रविवार को पुनः सरना धर्म में वापस की। गांव के चौदह परिवार के सदस्यों ने बीमारी और आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने के कारण ईसाई धर्म अपनाया था। शेष तीन परिवारों के छह सदस्य जो बाहर हैं, उन्हें भी घर वापसी का निर्णय लिया है।
विद्यालयों के संचालन सात से एक करने का आदेश अव्यवहारिक। Jharkhand प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ प्रदेश संगठन सचिव डॉक्टर सुनील कुमार कश्यप ने कहा है कि प्राथमिक विद्यालय से लेकर प्लस टू विद्यालय के कक्षा संचालन, ग्रीष्मकालीन विद्यालय संचालन के लिए सुबह सात बजे से दोपहर एक बजे के लिए किए गए समय निर्धारण पर विभाग पुनर्विचार करे, क्योंकि यह पूरी तरह से अव्यवहारिक है। एक अप्रैल से तीस जून तक ग्रीष्मकालीन के लिए प्रातःकालीन व्यवस्था के तहत विद्यालयों का संचालन सात बजे से दोपहर एक बजे तक करने का निर्देश किया गया। इसे एक अप्रैल से प्रभावी किया गया है, जो ग्रीष्मकालीन प्रातःकालीन अवधारणा के प्रतिकूल और अव्यवहारिक है। छात्रों की सेहत व भविष्य के साथ खिलवाड़ है। आरपीएफ अभियान में सैंतीस दलालों की गिरफ्तारी। धनबाद मंडल के तहत आरपीएफ द्वारा मार्च महीने में यात्रियों की सुविधा के लिए लगातार छापेमारी अभियान चलाया गया। यह जानकारी आरपीएफ पोस्ट के इंस्पेक्टर मुकेश कुमार ने दी। उन्होंने बताया कि मार्च माह में होली पर्व के दृष्टिकोण से यात्रियों को सुलभ रूप से रेल आरक्षित टिकट उपलब्ध हो, इसके लिए आरपीएफ ने धनबाद रेल मंडल के कोडरमा, हजारीबाग, हजारीबाग रोड, गोमो, धनबाद, गढ़वा, टोरी, बरवाडीह व बड़काखाना पोस्ट पर लगातार छापेमारी अभियान चलाया। अवैध कारोबार में शामिल दलालों की निगरानी की गई। जेल में बंद आदिवासियों और गरीबों की रिहाई के लिए गठित हो आयोग। Ranchi प्रेस क्लब सभागार में 2 अप्रैल से जारी भाकपा माले की केंद्रीय कमेटी की बैठक के दूसरे दिन रविवार को कई अहम प्रस्तावों पर चर्चा हुई। पार्टी पोलित ब्यूरो सदस्य कामरेड कविता कृष्णन, केंद्रीय कमेटी सदस्य कामरेड गीता मंडल और क्लिफ्टन रोजारियो ने संयुक्त प्रेस वार्ता में इन प्रस्तावों को जानकारी दी। कविता कृष्णन ने कहा कि वर्तमान केंद्र सरकार की सोची समझी नीति के तहत देश में नागरिकों के लोकतांत्रिक अधिकारों और संविधान पर हमले तेज हुए, विशेषकर समाज के कमजोर तबकों के साथ साथ महिलाओं की भलाई के नाम पर उनकी आज़ादी और शिक्षा जैसी बुनियादी अधिकारों को कुचला जा रहा है। कर्नाटक से शुरू किए गए हिजाब पर रोक के बहाने नए सिरे से मुसलमान विरोधी उन्मादी ध्रुवीकरण देश में फैलाया जा रहा है। Jharkhand का गैरेज गांव, जहां सभी युवा हैं इंजीनियर। Jharkhand के जमशेदपुर शहर के बीच एक ऐसा गांव है जिसे लोग गैरेज गांव के नाम से जानते हैं। सबसे खास बात यह है कि इस गांव के लोग बिना पढ़े लिखे इंजीनियर बन जाते हैं और बड़ी से बड़ी और महंगी गाड़ियों का मरम्मत करते हैं। गांव में चारों तरफ गैरेज ही गैरेज देखने को मिल जाएंगे। गांव के मनिक वर्मा बताते हैं कि पैसे के अभाव में वह इंजीनियर की पढ़ाई नहीं कर पाया, लेकिन इस गैरेज में विभिन्न कंपनियों की गाड़ियों का मरम्मत करते करते अब वह इंजीनियर बन चुका है। कैसी भी गाड़ी क्यों न हो, वह उसे ठीक कर देता है।
बिरसा कॉलेज में वर्दी मेरा जुनून का आयोजन। बिरसा कॉलेज खूंटी के फुटबॉल स्टेडियम में वर्दी मेरा जुनून खूंटी की ओर से रविवार को 1600 मीटर दौड़ महाकुंभ का आयोजन किया गया। साथ ही साइकिल पोलो का भी आयोजन किया गया। दौड़ प्रतियोगिता में Jharkhand के विभिन्न जिलों से 400 लड़के लड़कियाँ ने भाग लिया। कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्य अतिथि खूंटी विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा ने दीप प्रज्वलित कर किया। प्रतियोगिता में प्रथम स्थान पर राजन कुमार Ranchi और लड़कियों में हीरा सांगा खूंटी प्रथम स्थान पर रही। एक से लेकर दस के विजेताओं को मेडल और नगद पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। Jharkhand आंदोलनकारियों की बैठक में 1932 खतियान पर आधारित स्थानीय नीति बनाने की मांग। राज्य में स्थानीय नीति के लिए 1932 के खतियान को आधार मानकर लागू करने की मांग को लेकर Jharkhand आंदोलनकारियों ने रविवार को सरायकेला के पदमपुर गाँव में प्रमंडल स्तरीय बैठक की। धनपति सरदार की अध्यक्षता में आहूत उक्त बैठक में कोल्हान प्रमंडल के कई आंदोलनकारी शामिल हुए। धनपति सरदार ने बताया कि Jharkhand के अलग राज्य बने 22 वर्ष हो गए। इस दौरान राज्य में 11 सरकार रही, लेकिन किसी भी सरकार ने अभी तक स्थानीय नीति बनाने में कामयाब नहीं हो सकी। स्थानीय नीति के नहीं रहने से राज्य का अपेक्षाकृत विकास नहीं हो पाया। जामताड़ा गांधी मैदान में एक दिवसीय कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन। जामताड़ा जिला कबड्डी एसोसिएशन के सौजन्य से रविवार को जामताड़ा गांधी मैदान में एक दिवसीय बालक वर्ग के कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता का शुभारंभ जिला ओलंपिक संघ के उपाध्यक्ष दीपक दुबे ने नारियल फोड़कर व खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त कर किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि इस तरह की प्रतियोगिता का आयोजन से जामताड़ा में निरंतर खेल और खिलाड़ियों को एक उचित प्लेटफॉर्म मिल रहा है। कबड्डी एसोसिएशन एक सार्थक प्रयास कर रही है कि छिपी हुई प्रतिभाओं को उभारने का कार्य कर रही है। लोबिन हेम्ब्रम ने की रैली। Jharkhand में सत्तारूढ़ दल झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने रविवार को अपनी घोषणा के मुताबिक बोरियो में रैली कर अपनी ही सरकार की नीतियों की आलोचना की। 1932 के खतियान के आधार पर राज्य की स्थानीय नीति बनाने की मांग को लेकर लगातार सरकार पर हमलावर है। पार्टी नेताओं की अनिष्ठा, मनाही और प्रशासन की रोक के बावजूद लोबिन ने यह रैली की। उधर लोबिन की रैली के बाद Jharkhand मुक्ति मोर्चा के शीर्ष नेतृत्व पर निगाहें टिक गई है। माना जा रहा है कि अनुशासनहीनता के आरोप में पार्टी की ओर से विधायक सीता सोरेन और लोबिन हेम्ब्रम के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। पीएलएफआई का एरिया कमांडर कर्मा उरांव गिरफ्तार। नक्सली संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर कर्मा उरांव को खूंटी पुलिस ने जरियागढ़ थाना क्षेत्र के नगड़ा जंगल से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसके पास से एक पिस्टल, दो गोली, पीएलएफआई का चंदा रसीद और पाँच मोबाइल फोन बरामद किया है। इस बात की जानकारी एसपी आशुतोष शेखर ने पत्रकारों को दी है।
जयराम महतो का कार्यक्रम 30 अप्रैल को। 1932 खतियानी संघर्ष समिति डांडी महाकोर के पदाधिकारी गण ने जयराम महतो व सूर्य सिंह बेसरा से मुलाकात किया। समिति के लोगों ने बताया कि जयराम महतो से डांडी प्रखंड में एक कार्यक्रम करने की मांग की। इस पर जयराम महतो ने 30 अप्रैल को कार्यक्रम करने का समय दिया। इसके बाद समिति ने बलसगरा पटेल स्टेडियम में 30 अप्रैल के दोपहर ढाई बजे कार्यक्रम करने का समय निर्धारित किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.